आप लोग थंबनेल देखकर जान गए होंगे कि इस वीडियो में हम लोग किस तरह के प्रश्न को सॉल्व करने वाले हैं। तो देखिए, इस तरह का जो प्रश्न होता है ना, जिसको सॉल्व करना जानना हम सभी के लिए बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इसका उपयोग हमारे दैनिक जीवन में लगातार होता है या यूँ कहे कि रोज़ होता है। तो देखिए, यहाँ पर प्रश्न है कि एक के जी आम का मूल्य चालीस रुपया है, तो बारह के जी आम का मूल्य कितना होगा? तो देखिए, सिंपल सा बात है, पहले छोटा उदाहरण से समझिए। देखिए, मान लीजिए कि यहाँ पर आप मैं पहले समझ लीजिए कि देखिए, एक कलम का मूल्य, यह जो कलम है इसका मूल्य है पाँच रुपया, ठीक, एक कलम का मूल्य है पाँच रुपया, तो दो कलम का मूल्य कितना होगा? तो देखिए, सिंपल सा यह छोटा सा प्रश्न है तो आराम से बुझा जा रहा है, समझ में आ जा रहा है कि दस रुपया होगा। दो कलम का मूल्य कितना होगा? तो दस रुपया। तो यह दस कैसे आया, जानते हैं कैसे आया? देखिए, दो में हमने और एक कलम के मूल्य जो है उसमें गुणा किए हैं तो दस आया है। जी हाँ, तो इस तरह का जब प्रश्न रहे जिसमें एक किलो वस्तु का मूल्य दिया रहे और उससे अधिक केजी वस्तु का मूल्य पूछे तो उसमें क्या कर देना है सिंपल, तो जितना एक किलो वस्तु का मूल्य है उतना में से और जितना किलो वस्तु चाहिए उतना में गुणा कर देना है। तो देखिए, इस तरह के प्रश्न को हम Chuki और isliye लगाकर बनाएंगे। तो देखिए, इस तरह के प्रश्न को इस तरह से सॉल्व किया जाता है कॉपी पर, और दिमाग में तो डायरेक्ट गुणा कर दिया जाता है इस तरह से जब काम पड़े तो। तो देखिए, कॉपी पर इस तरह से सॉल्व किया जाता है कि चूँकि एक के जी आम का मूल्य बराबर चालीस रुपया, ठीक, तो isliye बारह के जी आम का मूल्य बराबर क्या हो जाएगा, आप ही बता दीजिए। तो होगा चालीस गुणे बारह। क्या होगा? तो चालीस गुणे बारह। क्यों होगा तो जानते हैं। देखिए, एक के जी आम का मूल्य है चालीस रुपया, तो isliye बारह के जी आम का मूल्य हो जाएगा चालीस गुणे बारह बराबर हो जाएगा यह बारह में चालीस में गुणा करना है तो सिंपल जानते हैं क्या करना है, चार में बारह से गुणा कर दीजिए तो चार चार दो नहीं नहीं पहले बारह में चार से गुणा कीजिए इस तरह से। तो देखिए, बारह में चार से गुणा करेंगे या बारह का पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे तो आएगा बारह बार दो चौबीस बार तेरह छत्तीस बार चौके अड़तालीस, चार आठ आएगा और यह जीरो इसमें लगा दीजिए, यानी कि चार सौ अस्सी रुपया होगा बारह किलो आम का मूल्य।